अक्सर आप लोग जब टेस्ट करवाते हो तो उसमें आपको एक टेस्ट बोला जाता है डॉक्टर हमेशा हेल्थ पैकेज में या रूटीन टेस्ट में ये टेस्ट जरूर करवाया जाता है, ESR. क्या आपने कभी सोचा है कि आपके शरीर में अगर ESR बढ़ता है तो उसके रीजन क्या हो सकते हैं? इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे ESR बढ़ने के कारण और उसके लक्षण। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं ESR बढ़ने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति एनीमिया है, एनीमिक है, उसको एनीमिया है तो उस कंडीशन में ESR बढ़ जाएगा। किडनी की बीमारी अगर किसी व्यक्ति को है तो उसमें आप देखोगे जो ESR का लेवल होता है वह बढ़ जाता है। जो थायराइड किसी व्यक्ति को अगर हाई थायराइड है तो उसमें भी इसके बढ़ने के चांसेस होते हैं। वायरल इन्फेक्शन अगर किसी व्यक्ति को है तो भी ESR बढ़ जाएगा। अगर रोमेटाइड अर्थराइटिस है तो उस कंडीशन में भी आप देखोगे जो ESR का जो रेंज होता है वह बढ़ जाता है। इसके अलावा संक्रमण के कारण भी ESR बढ़ जाता है। किसी तरह के संक्रमण है, चाहे स्किन पे हो या सर्दी खांसी हुआ हो तो उसमें भी बढ़ जाता है। संक्रमण कुछ प्रकार के होते हैं जिस कारण भी ESR बढ़ जाता है। जैसे आप देखोगे इसमें अगर हड्डियों में किसी को अगर संक्रमण हुआ है यानी कि बोन इन्फेक्शन हुआ है तो बढ़ जाएगा। चेहरे पर अगर संक्रमण यानी कि इन स्किन इन्फेक्शन है तो उसमें देखोगे जो ESR होता है वह बढ़ जाता है। नेक्स्ट आप देखोगे रोमेटाइड फीवर अगर हुआ है या किसी को अगर ट्यूबरकुलोसिस हुआ है या टीबी अगर किसी व्यक्ति को अगर हुआ है तो उसमें देखोगे जो ESR होता है वो उसके बढ़ने के कारण होते हैं। तो ये जो भी रीजन होता है इसकी वजह से ESR बढ़ जाता है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे किसी तरह के अगर वायरल इन्फेक्शन हुआ है तो उसमें भी ESR बढ़ने के चांसेस होते हैं। अब ESR बढ़ने के लक्षण क्या क्या है, कैसे पता चलेगा कि आपका ESR बढ़ा हुआ है या आपके रिपोर्ट में ESR अगर बढ़ा हुआ आ रहा है तो आप अपने रिपोर्ट को कैसे कोरिलेट करोगे सच में इस वजह से मेरा ESR बढ़ सकता है। सबसे पहले उसमें देखोगे आपको ज्वाइंट पेन अगर हो रहा हो या जकड़न अगर कहीं पे हो रहा हो तो आप समझ सकते हैं कि ये लक्षण है ESR बढ़ने के। सिर दर्द अगर हो रहा है, साथ साथ कंधों में भी अगर दर्द हो रहा है, उसके बाद से आप देखोगे डायरिया अगर किसी व्यक्ति को अगर हुआ है, बुखार आ रहा है, मल में अगर खून आ रहा है, अचानक पेट में अगर दर्द हो रहा है, शरीर में संक्रमण और सूजन अगर हो रही है, हड्डियों में संक्रमण अगर हो रहा है, शरीर में कहीं पे जकड़न महसूस हो रहा है, शरीर का तापमान बढ़ा हुआ है, किडनी की बीमारी में या अगर आपको बेचैनी महसूस हो रहा है तो आप समझ सकते हो कि जो आपके शरीर में जो ESR बढ़ सकता है ये उसके लक्षण है और इस लक्षण के आधार पे आप ये कंफर्म कर सकते हो कि आपके शरीर में ESR बढ़ सकता है। जैसे कि मैं बताया ESR बढ़ने के कारण और ये लक्षण। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं है जरूर सब्सक्राइब करना, ऐसे सपोर्ट बनाए रखना। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल के ऊपर मैं हमेशा लेते आते रहता हूँ।